हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं कि PHP के अंदर Date and Time किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और देखो PHP में डेट और टाइम दोनों चीज़ों के लिए एक ही हमारे पास कॉमन फंक्शन होता है, डेट फंक्शन। उसका कैसे यूज़ करना है अभी आपको पता चली जाएगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, current date निकाल के देखेंगे। और हमें पता है कि हर एक कंट्री का अपना अलग से Time Zone होता है, जैसे पाकिस्तान का अलग है, इंडिया का अलग है, नेपाल का अलग है, यूएसए का अलग है, यूके का अलग है। सो किस तरीके से एक कंट्री का आप लोग Time Zone सेट कर सकते हो उसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ। आफ्टर that हम लोग current time निकाल के देखेंगे। और ऐसा नहीं है कि बस टाइम और डेट निकाल दी, एक एक छोटी छोटी चीज़ भी निकाल के देखने वाले हैं, जैसे कि second, minute, hour, day, month, year, और इनको अलग अलग फॉर्मेट के अंदर भी निकाल के देखने वाले हैं। लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चंस भी डिस्कस करने वाले हैं। और मैं यहाँ पे ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन के अंदर आपको डेट फंक्शन दिखाऊंगा और उसमें कितने सारे पैरामीटर आप पास कर सकते हो मैं आपको वो भी बताऊंगा। Because जब भी आप किसी प्रोजेक्ट पे काम करोगे ना, हो सकता है आपको कोई डिफरेंट फॉर्मेट यूज़ करना हो या फिर इनमें से कोई चीज़ निकालनी हो, और डेट फंक्शन ना बहुत सारे पैरामीटर लेता है, उनको याद नहीं रखा जा सकता। सो ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में से उसको देख के कैसे यूज़ करना है उसके बारे में भी थोड़ा सा डिस्कशन हम लोग कर लेंगे। ये हमारी PHP की प्लेलिस्ट है जिसके अंदर 67 पार्ट्स आ चुके हैं और भी बहुत सारे पार्ट आने वाले हैं। उनके बाद एक प्रोजेक्ट भी आएगा और हर एक टॉपिक के साथ हम लोग इंटरव्यू क्वेश्चन भी कवर करते हैं जो आपकी जॉब में और इंटरव्यूज में काफ़ी हेल्प करते हैं। सो ओवरऑल काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, पूरी देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अब चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ कि current date कैसे गेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें आउटपुट दिखेगा, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ एक बार के लिए, और मैं यहाँ पे कोड लिखना स्टार्ट करता हूँ। तो मैं यहाँ पे करता हूँ एको, और हमारे पास डेट फंक्शन होता है जैसा मैंने आपको बताया, इससे ही हम लोग टाइम निकालते हैं, इससे ही हम लोग मिनट, आवर्स, सब कुछ इसी से निकल जाता है जो भी टाइम और डेट से रिलेटेड चीज़ें होती हैं, राइट। अगर आप इसके अंदर कुछ भी पैरामीटर पास नहीं करोगे तो ये आपको एरर देगा। इसके अंदर एटलीस्ट आपको एक चीज़ यानी कि एक पैरामीटर पास करना पड़ेगा, चाहे वो मंथ के लिए पास कर दो, टाइम के लिए, सेकंड के लिए, आवर्स के लिए, कुछ भी पास कर दो, राइट। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, डेट निकाल के देखते हैं। अब मान लो डेट में क्या निकालोगे आप, आ, सबसे पहले आप निकालना चाहते हो कि अभी मंथ कौन सा है, राइट। तो यहाँ पे सिंपली पास कर दो एम, और जैसे आपने यहाँ पे एम पास करा और यहाँ पे आओगे तो इसने निकाल दिया जीरो वन, यानी कि हमारा जो मंथ है वो फर्स्ट है। अगर आप इसको कैपिटल एम कर दोगे और यहाँ पे आओगे तो आपको ये बता देगा कि ये जैन है, कि जनवरी मंथ है, ठीक है। आफ्टर that space देके यहाँ पे अगर आप पास कर दोगे वाई, स्मॉल वाई पास करोगे तो क्या बताएगा ट्वेंटी फोर, और अगर यहाँ पे आप कैपिटल वाई पास करोगे तो आपको क्या बताएगा टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर, इस तरीके से, राइट। और उसके बाद में अगर आप यहाँ पे डे भी निकालना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पे डे पास कर दो, स्मॉल डी पास करोगे तो आपको बता देगा जैसे कि जो भी डेट है, जो current date है फिर डे है वो। अगर आप यहाँ पे कैपिटल पास करोगे तो आपको यहाँ पे बता देगा सैटरडे, इस तरीके से, राइट। सो ये हम लोग इस तरीके से हम लोग डेट निकाल सकते हैं। तो अभी के लिए मैं इसको डेट को इस तरीके से छोड़ देता हूँ और ये एक बी आर टैग लगा के इसके नीचे हम लोग टाइम निकालने की कोशिश करते हैं। तो मैं यहाँ पे बी आर टैग लगाया मैंने, और यहाँ पे अब मैं टाइम निकालने की कोशिश करता हूँ। टाइम के अंदर क्या होता है, सबसे पहले लेट से हम लोग निकालना चाहते हैं hours, राइट। तो यहाँ पे लिखूंगा मैं डेट और हाँ इसके अंदर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एच। तो अभी यहाँ पे आप टाइम देखो, यहाँ पे चार बज के बत्तीस मिनट, अगर आपको यहाँ पे टाइम दिख रहा होगा I hope, right, ऊपर टॉप कॉर्नर पे। तो अब मैं इसको यहाँ पे आके जैसे इसको रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आ गया ट्वेल्व। ये ट्वेल्व क्या आ गया, या तो ये चार आना चाहिए था अगर हमने आवर करें तो मिनट है तो बत्तीस आनी चाहिए थी। एक्चुअली ये जो अभी करंट Time Zone है ना, ये मेरे लैपटॉप के हिसाब से नहीं है, because मैं अभी इंडिया के अंदर बैठ के काम कर रहा हूँ और ये जो Time Zone आपको आवर निकल के आया किसी और कंट्री का निकल के आया। तो इसके लिए आप अगर आपको करंट टाइम देखना है जो आपके लैपटॉप से मैच करे, आपके करंट कंट्री से मैच करे, तो आपको वहाँ पे Time Zone सेट करना पड़ेगा। इसका एक मेथड होता है date default set time zone, इस तरीके से, राइट। अगर आपको गेट करना है एक बार के लिए, देखना है कि कौन सा सेट है, तो वो भी हम लोग देख लेते हैं एक बार के लिए। यहाँ पे मैं इसको एको करूँगा एंड यहाँ पे हम लोग देखेंगे, देखो अभी यूरोप में बर्लिन का सेट हो रखा है, ये बाय डिफॉल्ट, राइट, ये बाय डिफॉल्ट होता होगा। अगर मैं अब इसको सेट करना चाहता हूँ तो मुझे एको की जरूरत नहीं है और मैं यहाँ पे सेट करके सिंपली कर देता हूँ इंडिया के हिसाब से। और इंडिया में क्या लिखेंगे, एशिया स्लैश एशिया, एशिया की स्पेलिंग भूल गया, ऑल राइट। उसके बाद में Calcutta, so K O L K A T A, right, ये स्पेलिंग होती है, I hope ठीक हो गई है। अब इसको हम लोग रिफ्रेश करते हैं, अब देखो यहाँ पे आ गया जीरो फोर, जो कि यहाँ से मैच भी कर रहा है यहाँ से, ऑल राइट, ओके। सो अब ये आवर निकल गया। अगर मैं इसको कैपिटल यहाँ पे एच कर देता हूँ सो कुछ फर्क पड़ेगा, तो इसने सिक्सटीन दे दिया। सिक्सटीन किस हिसाब से दिया, ट्वेंटी फोर आवर के फॉर्मेट में। और जो हम लोगों ने यहाँ पे स्मॉल वाला दिया है ये किसके आवर के में आया है, ट्वेल्व आवर के फॉर्मेट में आया है, ठीक है। अब मुझे मान लो यहाँ पे आ, निकालनी है मिनट, जो थर्टी थ्री मिनट दिखा रहा है, तो मैं यहाँ पे मिनट भी देखना चाहता हूँ। सो सिंपली मिनट के लिए आप लोग यहाँ पे पास कर सकते हो आई, जैसे मैं यहाँ पे आई पास करता हूँ तो देखो यहाँ पे थर्टी थ्री आ गया। और अब मैं यहाँ पे सेकंड चेक करना चाहता हूँ तो सिंपली आप यहाँ पे कर सकते हो एस ए, एस ए से आपको सेकंड निकल के आ जाएंगी, तो यहाँ पे देख सकते हो आप, राइट। तो ये सेकंड भी इस तरीके से बढ़ती हुई जा रही है और यहाँ पे पी एम भी लिखा हुआ आ गया, ठीक है, ऑल राइट। और अगर मैं यहाँ पे कैपिटल एच कर देता हूँ, फिर देखता हूँ, तो यहाँ पे अभी भी पीएम लिखा हुआ आ रहा है। इवन कि ठीक है, जब हम लोग sixteen twenty four hour format में जाते हैं तो ए एम पी एम होता नहीं है, बट स्टिल इसके अंदर पी एम लिखा हुआ आ रहा है, आप देख सकते हो। I don't know ये क्या प्रॉब्लम है, राइट, बट ठीक है, हम लोग फोर आवर वाले फॉर्मेट के अंदर ही चलते हैं। सो, इस तरीके से आप लोग डेट निकाल सकते हो, टाइम निकाल सकते हो, और इनके अंदर अगर आप लोग स्लैश हाइफन वगैरह कुछ भी पास करना चाहते हो तो वो भी पास कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे भी वो परफेक्टली चीज़ें दिखने वाली हैं। सो, हमने क्या क्या चीज़ें देख ली हैं, देखो हम लोगों ने टाइम देख लिया, करंट Date देख ली, Time Zone सेट करके देख लिया, और एक एक चीज़ निकाल के देख ली हम लोगों ने। यहाँ पे देखो hours, सेकेंड और मिनट्स वगैरह। अगर इवन आपको ऐसा लगता है कि आपको अलग से भी सेकंड वगैरह निकाल के देखनी है तो वो भी आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप सिंपली बी आर टैग लगाने के बाद मैं को कर देता, डेट लगा देता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं लिखूंगा लेट से एस ए, तो ये आपको अलग से सेकंड ही निकाल के देगा। यहाँ पे आप देखो जस्ट ये देखो ये सेकंड निकाल के चल रही है। अच्छा सेकंड के साथ में पीएम लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पे, राइट, इस तरीके से, राइट। सो अगर मैं यहाँ पे ए नहीं लगाता हूँ तो यहाँ पे मुझे पीएम एएम है इसको नहीं बताएगा, जस्ट डायरेक्टली मुझे यहाँ पे बता देता है, राइट, ट्वेल्व बता देता है। ऑलराइट, सो इस तरीके से हम लोग Time Zone गेट कर सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं डेट फंक्शन इन PHP। तो जो ऑफिशियल वाला फंक्शन है ना, आप चाहो तो किसी और साइट से भी देख सकते हो, कुछ गलत नहीं है, बट मैं ऑफिशियल फंक्शन के ऊपर जाता हूँ और यहाँ पे देखो इतने सारे पैरामीटर्स होते हैं इसके। ये देखो आप यहाँ पे कैपिटल एफ जे वाई इस इतने सारे पैरामीटर्स हैं, इनकी आप प्रैक्टिस करो और आपको और अच्छी सी चीज़ों का आइडिया रहेगा कि किस तरीके से चीज़ें यहाँ पे निकल के आती हैं, right. So that's all for this part. I hope आपको टाइम एंड डेट का यूज़ करना आया होगा, और जल्दी ही जब हम लोग प्रोजेक्ट बनाएंगे तो उसके अंदर भी हम लोग टाइम एंड डेट का यूज़ करेंगे, और मे बी मैं कुछ एक छोटा सा प्रोग्राम बनाऊँ जिसके अंदर मैं Time Zone सेट करूँ एक ड्रॉप डाउन में से, और उसके अंदर हम लोग उसके हिसाब से हम लोग टाइम को दिखाएं कि ये इस कंट्री का टाइम है, right. So thank you so much for watching this video. कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो, एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलना। ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you guys.